Mock test 3 answers. Question number 1 है, the difference of two number is 15%। कोई दो नंबर है, उनका डिफरेंस 15% है। अब इस क्वेश्चन को दो तरीके से किया जा सकता है, एक्स वाले तरीके से भी किया जा सकता है, डायरेक्ट भी किया जा सकता है। चलो पहले मैं एक्स वाई एक्स वाले तरीके से ही करके दिखा देता हूँ। तो दो नंबर का जो डिफरेंस है, the difference of two number is, इसको ना is 15% of their sum. जो डिफरेंस है वो उनके सम का 15% है। जो कह रहा था वही लिख दिया, ठीक है। तो कह रहा है लार्जर और स्मॉलर नंबर का रेशियो निकालो, ठीक है। इसको डिवाइड कर दो, थ्री बाई ट्वेंटी आ जाएगा। ये ट्वेंटी इधर की तरफ आ जाएगा, तो twenty x minus twenty y equal to क्या हो जाएगा, थ्री एक्स और प्लस थ्री वाई, ठीक है। एक्स को इधर लाओ तो सेवनटीन एक्स हो जाएगा और ये उधर जाके ट्वेंटी थ्री वाई हो जाएगा। तो भाई एक्स की मैंने कहा था ना ऐसे में रेशियो कैसे निकालते हैं, बताया था लास्ट वीडियो में, x इक्वल टू ट्वेंटी थ्री तो एक्स आ जाएगा ट्वेंटी थ्री और वाई के सामने कौन सा नंबर दिख रहा है, सत्रह, तो वाई आ जाएगा सेवनटीन, तो आ गया twenty three ratio seventeen. One percent of one percent of twenty percent, twenty five percent of one thousand, एक हजार का पच्चीस परसेंट का एक परसेंट का एक परसेंट, तो कुछ नहीं कह रहा है वन थाउजेंड है, इसके ट्वेंटी फाइव परसेंट के वन परसेंट का वन परसेंट क्या होगा, ठीक है ना। बस तो देखो थ्री जीरो से तो ये थ्री जीरो गया, पच्चीस चौके नहीं, डिवाइड करो ही नहीं क्योंकि दिक्कत हो जाएगी। मतलब हमें क्यों डिवाइड, जब डिवाइड ही क्यों करें, क्योंकि जब नीचे जीरो है तो चार जीरो है ना, तो एक दो तीन चार, यहाँ पॉइंट लग जाएगा, ये zero point zero zero two five B answer. कितना आ गया, तीन जीरो कट गया ना ऊपर, तीन जीरो कट गया ये, तो एक दो तीन, एक दो तीन, तीन आएगा, ये आएगा zero point zero two five आएगा, सॉरी पॉइंट जीरो, ओहो क्या कर रहा हूँ मैं, पॉइंट जीरो टू फाइव, देख लो क्योंकि ट्वेंटी फाइव है और थ्री जीरो है, तो वन टू एक और लगेगा, यहाँ पॉइंट आएगा पॉइंट जीरो टू फाइव, यानी ए होगा आंसर। चलो आगे बढ़ जाओ। The length of the rectangle is increased by ten percent. देखो ये एक आयत है, कह रहा है आयत के लेंथ को, ये लेंथ है, इसको टेन परसेंट इंक्रीज कर दिया, बढ़ा दिया है, and width decrease by ten percent, और ये जो विड्थ है वो टेन परसेंट डिक्रीज कर दिया, ठीक है। तो कहते हैं एरिया में क्या चेंज आएगा, एरिया में परिवर्तन क्या होगा क्षेत्रफल में। तो एरिया क्या होता है, क्षेत्रफल एल इंटू बी, तो लेंथ में क्या किया है, टेन परसेंट इंक्रीमेंट, तो उसको प्लस से दिखाओ। विड्थ टेन परसेंट डिक्रीज, माइनस से दिखाओ। दो परसेंटेज का इक्विवेलेंट परसेंट कैसे निकालते हैं, देखो जैसे एक्स परसेंट है और वाई परसेंट है, इसका इक्विवेलेंट, समतुल्य इक्विवेलेंट प्रतिशत निकालना है, समतुल्य प्रतिशत निकालना है, इक्विवेलेंट परसेंट, तो कैसे निकालते हैं, x plus y plus, discount वाले में यहाँ माइनस होता है, बस यही डिफरेंस और कुछ नहीं, यहाँ पे प्लस होता है इतना परसेंट। तो निकाल लो दस प्लस वाई जो है माइनस, यहाँ पे माइनस दस है, प्लस दस ten minus ten upon hundred percent, ये कट ही जाएगा और डबल जीरो से गया माइनस वन परसेंट, यानी वन परसेंट डिक्रीज हो जाएगा area, one percent decrease. Fourth, the price of the sugar reduce by twenty percent, चीनी की कीमत में बीस परसेंट की कमी, तो पहले मान लो सौ रुपए था, तो अब बीस परसेंट की कमी का मीनिंग क्या हो जाएगा, अस्सी रुपए का हो गया अब, ठीक है। Now a person can buy five hundred gram more sugar for thirty six रुपए, तो अब एक व्यक्ति छत्तीस रुपए में छत्तीस रुपए में पांच सौ ग्राम चीनी अधिक खरीद सकता है। इसका क्या मीनिंग है कि वो पहले भी छत्तीस रुपए ले जाता था, वो आज भी छत्तीस रुपए ले जा रहा है, लेकिन चीनी की कीमत में कमी होने के कारण वो पांच सौ ग्राम अब ज्यादा चीनी ला रहा है, ठीक है। तो देखो इसको लिखते कैसे हैं, वो दुकान जाएगा, दुकान वाला कहेगा भैया अस्सी रुपए दो, वो कहेगा मेरे पास तो बीस रुपए ज्यादा है, मेरे पास तो सौ रुपए है, तो कहेगा बीस की ज्यादा चीनी ले लो, काट दो इसको वन अपॉन फोर, ठीक है। अब इसी चीज को ना ग्राम में कैसे पढ़ोगे, देखो ये हमेशा नीचे जो होता है ना, ये होता है वास्तविक, ओरिजिनल, टोटल, हमेशा याद रखो। तो चार ग्राम यदि वो पहले लेता था तो आज उसे एक ग्राम ज्यादा मिल रहा है, लेकिन तुम्हारा क्वेश्चन कहता है नहीं पांच सौ ग्राम ज्यादा, तो इसको पांच सौ से मल्टीप्लाई कर दो, यहां भी कर दो, तो फाइव हंड्रेड अपॉन पांच चौके बीस। तो पहले यदि वो दो हजार ग्राम खरीदता था तो उसे आज पांच सौ ग्राम ज्यादा मिल रहा है छत्तीस रुपए में ही। तो क्वेश्चन क्या पूछा है, द ओरिजिनल प्राइस, तो ओरिजिनली क्या था, दो किलो मिलता था ना दो हजार ग्राम, ओरिजिनली उसे दो हजार ग्राम मिलता था छत्तीस रुपए में, लेकिन आज उसे पांच सौ ग्राम ज्यादा मिल रहा है छत्तीस ही रुपए में, उत-, रुपए उतने ही है। तो एक gram, the original price of the sugar per kilogram, अच्छा एक किलो का प्राइस निकालना है, तो भाई छत्तीस रुपए में उसको पहले मिलता था दो हजार ग्राम मीन्स दो किलो, तो एक किलो कितने रुपए का मिलेगा, एक किलो कितने रुपए का मिलेगा, दो से डिवाइड कर दो, इधर भी कर दो, दो ही कम दो, दो अट्ठी सोलह, अठारह रुपए का मिलेगा। देखो इस क्वेश्चन को मैं एक बार फिर से समझाता हूँ। चीनी की सीमा कीमत सौ रुपए थी, आज अस्सी रुपए हो गया, बीस परसेंट डिक्रीज होके, तो अस्सी रुपए के ऊपर बीस रुपए ज्यादा है, टोटल हमेशा नीचे रखते हैं, तो वन बाई फोर आएगा काटने से। इसका मीनिंग ये कि यदि वो पहले ओरिजिनली चार ग्राम खरीदता था तो आज एक ग्राम ज्यादा मिल रहा है। तुम्हारा क्वेश्चन कहता है नहीं पाँच सौ ग्राम ज्यादा, तो एक को पाँच सौ बना लो, तो नीचे भी पाँच सौ मल्टीप्लाई करो, पाँच सौ बाई दो हजार। इसका मतलब ओरिजिनली वो वास्तविक में वो दो किलो खरीदता था और आज पाँच सौ आधा ग्राम, पाँच सौ ग्राम मीन्स आधा किलो ज्यादा मिल रहा है। तो इसका मतलब, और क्वेश्चन पूछ रहा है कि बताओ आरंभ में उसे चीनी का प्राइस क्या था ओरिजिनली, तो ओरिजिनली उसे दो किलो मिलता था छत्तीस रुपए में, तो एक किलो कितने में मिलता होगा, अठारह रुपए में। Question number five, if the cost price of fifteen book, देखो cost price of fifteen book is equal to selling price of twenty book. अब मैंने समझाया था जब भी क्वांटिटी में हम बात करते हैं तो नीचे लिखते हैं सोल्ड क्वांटिटी, तो बीस को बेचा पंद्रह के पैसे आए तो पांच का नुकसान हो गया। जब भी कॉस्ट क्वांटिटी छोटा होता है तो लॉस हो जाता है, बताया था। तो वन बाई फोर लास्ट वीडियो में, तो वन बाई फोर आ गया, वन बाई फोर कितना होता है, ट्वेंटी फाइव परसेंट का लॉस हो गया। नेक्स्ट आ जाओ, a man get thirteen rupees more, एक व्यक्ति को तेरह रुपए ज्यादा मिलता है, thirteen rupees more by selling an article for rupees that much profit, ठीक है। तो यदि वो इतने परसेंट के लॉस में बेचता द कॉस्ट प्राइस, तो कॉस्ट प्राइस क्या होता? देखो ट्वेल्व एंड हाफ परसेंट कितना होता है, वन अपॉन एट, कैसे, बारह दूनी चौबीस एक पच्चीस, ट्वेंटी फाइव बाई टू होगा ना, और परसेंटेज हटाओगे तो नीचे सौ, पच्चीस चौके सौ, एक बटे आठ आ गया। मैंने तुम्हें क्या सिखाया था, यह हमेशा कॉस्ट प्राइस, यानी आठ रुपए की चीज को पहले वो एक रुपए प्रॉफिट लेके नौ रुपए में बेचता था, ठीक है। कहता है सेलिंग, यदि उसे नौ रुपए कम में बेचे, a man get thirteen rupees more by selling an article a profit of इतना, पहले जब प्रॉफिट में बेचता था तो तेरह रुपए ज्यादा आता था, और अब जो लॉस में बेच रहा है तो तेरह रुपए कम आ रहा है। तो लॉस में बेचेगा तो क्या करेगा, आठ रुपए की चीज एक रुपए लॉस करके सात रुपए में बेच देगा, ठीक है ना। तो कितना कम हो रहा है, दो रुपए, होना कितना चाहिए तेरह रुपए, ये तेरह रुपए होना चाहिए, तो तेरह बटे दो से गुना कर दो, ये ये कट जाएगा, तेरह आ जाएगा, तो ये थर्टीन बाई टू हर जगह करो, कॉस्ट प्राइस में भी करो, तेरह चौके बावन, बावन रुपए cost price. A man sells an article at five percent above the cost price. देखो ये कह रहा है कि मान लो कि सीपी सौ रुपए है, पांच परसेंट ज्यादा पे वो सेल कर रहा था, मान लो एक सौ पांच पे सेल कर रहा था, पांच परसेंट ज्यादा पे। कहता है if he had bought it five percent less, यदि उसने पांच परसेंट कम में खरीदा होता, मतलब पहले जो सौ रुपए में खरीदता था पांच परसेंट कम में खरीदेगा तो कितने में खरीदेगा, नाइन्टी फाइव में।
Less than what he had paid for it and sold it at two rupees less. और कहता है यदि दो रुपए कम करके बेचता पहले से, जो ओरिजिनल प्राइस था उससे, तो उसे दस परसेंट का प्रॉफिट होता। तो नाइन्टी फाइव का टेन परसेंट क्या होगा? टेन परसेंट के लिए एक नंबर के बाद पॉइंट लगा दिया करो, तो टेन परसेंट आएगा नाइन रुपए, सॉरी नाइन पॉइंट फाइव, ठीक है। तो उसे दस परसेंट का प्रॉफिट होता। तो नाइन्टी फाइव का टेन परसेंट लगा के यदि करोगे, ठीक है, नाइन्टी फाइव का टेन परसेंट प्रॉफिट का मीनिंग टेन परसेंट होता है वन बाई टेन, यानी दस रुपये पे एक रुपये प्रॉफिट, ग्यारह रुपये। तो ये कितना आएगा मल्टीप्लाई करोगे तो फाइव और नौ पाँच चौदह एक और नौ पचानवे से ग्यारह को मल्टीप्लाई करेंगे तो पाँच नौ पाँच चौदह एक, ऐसे आएगा ना भाई, क्या कर रहा हूँ मैं, पाँच नौ पाँच चौदह एक नौ एक दस अपॉन टेन, तो यहाँ पॉइंट लग जाएगा, ठीक है। तो कितना ज्यादा है भाई, देखो कितना कम लेके बेचा है, एक सौ पांच में पहले बेचता था, अब एक सौ चार रुपए पचास पैसे बेचता है, आधा रुपए कम। लेकिन क्वेश्चन कहता है दो रुपए कम, तो क्या मल्टीप्लाई करोगे आधा को दो बनाने के लिए, क्योंकि तुम्हारा क्वेश्चन कहता है दो रुपए कम होना चाहिए। चार से मल्टीप्लाई करोगे, चार हर जगह करोगे, कॉस्ट प्राइस में भी करोगे, तो चार सौ आ गया आंसर। एक बार फिर से समझो, देखो सौ रुपए प्राइस था, उसने कहा पहले पांच परसेंट प्रॉफिट पे बेचता था, तो यानी एक सौ पांच में बेचता था। कहता यदि पांच परसेंट कम में खरीदा होता, यानी पचानवे रुपए में खरीदा होता, और पहले जितना पैसा वो लेता था उससे दो रुपए कम लेकर बेचा होता, ओरिजिनल प्राइस से, ये परसेंटेज है, तो दो रुपए कम लेकर बेचा होता तो उसे अब नाइनटी, अब उसे टेन परसेंट प्रॉफिट होता, तो पचानवे का टेन परसेंट प्रॉफिट निकाल के पचानवे में ऐड करोगे या ऐसे करोगे, दस रुपए की चीज ग्यारह में, टेन परसेंट का ये भी मीनिंग होता है, तो ये मल्टीप्लाई करके कितना हो जाएगा टेन परसेंट प्रॉफिट, इतना आ जाएगा। यानी कि कितना ज्यादा है, आधा पैसे पॉइंट फाइव, तो हाफ रुपए। लेकिन क्वेश्चन तो कहता है दो रुपए ज्यादा, तो चार से मल्टीप्लाई कर दो, दो से दो आ जाएगा कट के, तो चार हर जगह मल्टीप्लाई करो, कॉस्ट प्राइस में भी करो। Next, A sells a bicycle to B, A ने अपनी साइकिल बी को बेची बीस परसेंट के प्रॉफिट पे, यानी कि पांच की चीज को उसने उसे छह में बेच दिया। B sell it to C, B ने सी को बेचा कितने पे, पच्चीस परसेंट के प्रॉफिट। पच्चीस परसेंट क्या होता है, वन बाई फोर, यानी बी का रुपए चार और एक रुपए प्रॉफिट लेके पांच में बेच दिया उसने सी को। इफ सी पेज दो सौ पच्चीस रुपए, जो सी है इसके दो सौ पच्चीस रुपए देता हो, तो ए का कॉस्ट क्या था? तो पहले इन दो रेशियो से एक रेशियो में कन्वर्ट करो, तो हम मैंने कहा था ना जो कॉमन होता है उसको इक्वल कर लो, सिक्स टू जा ट्वेल्व, फोर थ्री जा ट्वेल्व, तो तीन यहां भी कर दो, दो यहां भी कर दो मल्टीप्लाई, तो दस बारह पंद्रह। लेकिन ये जो सी है वो पंद्रह रुपए नहीं दो सौ पच्चीस होना चाहिए, तो कितने से मल्टीप्लाई होगा, पंद्रह से, पंद्रह पंद्रह दो सौ पच्चीस, तो हर जगह पंद्रह से, तो ए का पूछ रहा है, ए का कितना आएगा डेढ़ सौ।
If I would have purchased 11 article, देखो ये जो क्वेश्चन है क्वांटिटी और प्राइस का है, जिसके पीछे रुपए लगा होगा सिंपल सी बात है वो प्राइस होगा, तो इसको हम क्वांटिटी और प्राइस से करेंगे। कैसे? क्वांटिटी को एक जगह रखो और प्राइस को एक जगह रख दो, ठीक है, और यहां लिखो क्रय मूल्य, यहां भी क्रय मूल्य। अब देखो क्या कहता है, if I would have purchase 11 article, 11 article खरीदा होता 10 रुपए में और सोल्ड बेचा होता 10 चीजें 11 रुपए में, तो कितने परसेंट का प्रॉफिट या लॉस होता। अब देखो भाइयों, जितनी चीजें कोई खरीदेगा उतनी ही बेचेगा, तो ये क्वांटिटी तो सेम होना चाहिए था, नहीं तो लॉस हो जाएगा। तो इसलिए क्वांटिटी सेम करो। कैसे? एक दूसरे से मल्टीप्लाई कर दो, सेम हो जाएगा, ठीक है। ये देखो ये भी 110 हो गया, ये भी हो गया। अब यहाँ 10 मल्टीप्लाई किया तो यहाँ भी करो भाई, और यहाँ 11 किया तो यहाँ भी करो, तो उसका कॉस्ट प्राइस कितना आया, यानी लगाया कितना उसने, 100 रुपए, उसके जेब में आया कितना, 121, तो कितने का फायदा, 21 रुपए का, और 100 पे 21 रुपए का फायदा, 21% profit. The mark price of a watch is 1000, 1000 mark price है, ठीक है ना, एमआरपी है। फिर क्या कहता है, a retailer buy for it, buy it for at 810। एक रिटेलर ने इसको कितने रुपए में खरीद लिया, 810 रुपए में खरीदा है। कब? After getting 2 successive discount, दो क्रमागत छूट मिला है उसे, एक 10% का, दूसरा निकालना है क्या, तो पहले 10% का छूट कर लो। 10% छूट का मीनिंग क्या, देखो 10% 1/10 होता है ना, तो या तो तुम 10% इसका निकालोगे तो 100 रुपये आएगा, 100 रुपये छूट कर दो 900, या तुम ऐसे भी लिख सकते हो कि 10 पे 1 रुपये का छूट देगा तो 9 रुपये में बेचेगा, और ये 900 रुपये आ गया, ठीक है। फिर 900 पे कुछ परसेंट का छूट दिया, एक्स परसेंट का मान लो, और कितने में बेच दिया, 810, तो कितने रुपए का छूट दिया, 90। तो अब डिस्काउंट परसेंट निकालो। तो मैंने तुम्हें सिखाया कि जब भी डिस्काउंट कहते हैं हम तो नीचे क्या लिखते हैं, एमआरपी। तो एमआरपी अभी 900 रुपए है और छूट कितना दिया, 90 रुपए का, इंटू 100, ये, ये गया, ये इससे गया 10%। Apply to a bill of 1 lakh, 1 lakh रुपए का एक धनराशि है। The difference between the discount of 40% and 36 and 4% successive discount. कह रहा है यदि एक बार उसे 40% का डिस्काउंट दे दें और एक बार क्रमागत बट्टा दे 36 और 40 का, तो बिल में क्या डिफरेंस क्या आएगा। तो तुम ऐसा बिल्कुल मत करने लगना कि 100 का 40% और फिर 100 का 36 और 40 का क्रमागत बट्टा निकालो, सक्सेसिव डिस्काउंट और फिर छूट निकालो और फिर माइनस, ऐसा बिल्कुल नहीं करना। देखो दोनों का डिफरेंस क्या होगा, 40% माइनस 36 और 40 का क्रमागत बट्टा क्या आएगा, 36 प्लस 4 सक्सेसिव डिस्काउंट क्या आएगा, माइनस, सिखाया था ना अभी ये लास्ट वीडियो में, 4 इतना परसेंट, ठीक है। अब देखो 36 चार 40, ये, ये कट ही जाएगा, ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो कितना बचेगा, 36 4 अपॉन 100%, इतने का डिफरेंस आएगा। तो बिल का इतना परसेंट निकाल दो, तो बिल है एक लाख रुपए का। इसका निकालना है हमें thirty six into four upon hundred और परसेंटेज रिमूव करोगे तो नीचे एक और हंड्रेड, तो चार जीरो तो इसके कट गए। छत्तीस चौके कितना होता है, एक सौ चौवालीस, और ये जीरो, तो ये आ गया। Twelfth, a person paid seventeen thousand for a motor car after a single discount of fifteen percent. कहता है फिफ्टीन परसेंट का सिंगल डिस्काउंट दिया है। If he given successive discount of five percent and ten percent then how much he would have to pay. यदि सक्सेसिव डिस्काउंट होता तो उसे कितना पे करना पड़ता, ठीक है। तो देखो अब सक्सेसिव डिस्काउंट पे छूट निकालने के लिए पहले हमें एमआरपी पता होना चाहिए, और ये तो क्या है, ये तो सेलिंग प्राइस है। तो देखो एमआरपी और सेलिंग प्राइस में रिलेशन क्या होता है, वो पंद्रह परसेंट का डिस्काउंट दे रहा है ना, तो पंद्रह परसेंट कितना, थ्री बाई ट्वेंटी। और मैंने तुम्हें क्या सिखाया, जब भी डिस्काउंट कहे तो नीचे वाला डिस्काउंट, यानी बीस रुपए की चीज, यानी जिसका एमआरपी बीस रुपए है उस पर तीन रुपए का छूट मिल रहा है और वो सेल कर रहा है उसको कितने, सत्रह रुपए में। लेकिन उसने सत्रह में सेल नहीं किया है, सत्रह हजार में किया है। तो कितने से मल्टीप्लाई करोगे, हजार से, तो यहां भी हजार से कर दो, तो इसका मीनिंग एमआरपी है ट्वेंटी थाउजेंड, ठीक है। अब इसको वो दो सक्सेसिव बट्टा दे रहा है, कितना, एक पांच परसेंट का, तो पांच परसेंट कितना होता है, एक बटा बीस, यानी बीस की चीज को एक रुपए छोड़ेगा, उन्नीस में बेचेगा। और दूसरा डिस्काउंट दे रहा है दस परसेंट का, यानी वन बाई टेन, यानी दस की चीज पे एक रुपए छोड़ के नौ में सेल कर देगा। दो सौ को काट दो तो बचेगा कितना यहां, सौ। उन्नीस निम कितना होता है, एक सौ इकहत्तर, और ये डबल जीरो, तो ये आ गया तुम्हारा न्यू प्राइस डिस्काउंट के बाद। क्या कहता है, a person invest money in, देखो तो क्या कह रहा है, एक पर्सन ने डिफरेंट स्कीम में पैसा लगाया है। जो पहला स्कीम है उसमें सिक्स ईयर के लिए, जो दूसरा स्कीम है उसमें टेन ईयर के लिए, और थर्ड स्कीम में इसने पैसे लगाए ट्वेल्व ईयर के लिए, ठीक है। जो इंटरेस्ट मिलता है इस पे टेन परसेंट, इस वाले पे ट्वेल्व परसेंट और थर्ड वाले पे फिफ्टीन परसेंट, ठीक है। और जो इंटरेस्ट मिलता है तीनों पे वो सेम। सपोज कर लो ये इस पे एक्स रुपए लगाए, वाई और इस पे जेड, तो इन्हीं का रेशियो निकालने के लिए कह रहा है, समझ गए। तो एक्स पे, एक्स रुपए पे सिक्स ईयर के लिए टेन परसेंट, ये सिंपल इंटरेस्ट किससे सेम है, इस वाले से, y into ten into twelve upon hundred.
Equal to Z into twelve into fifteen upon hundred. ये हंड्रेड हंड्रेड गया, अब ऊपर काट दो, देखो फाइव टू जा टेन, फाइव टू जा टेन और फाइव थ्री जा फिफ्टीन। टू से काट दो, टू वन जा टू, टू वन जा टू, टू सिक्स जा ट्वेल्व, सिक्स से काट लो, सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व, सिक्स वन जा सिक्स। तो यहाँ से क्या आया एक्स, यहाँ से क्या आया टू वाई और यहाँ से क्या आया थ्री जेड। अब इसे हमें x ratio y ratio Z में कन्वर्ट करना है। कैसे करेंगे देखो, एक्स लेना है ना तो इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दो तो क्या आएगा सिक्स। वाई चाहिए ना तो वाई को छोड़ के दोनों को मल्टीप्लाई करो, कितना आएगा तीन और यहाँ पे कुछ नहीं तो वन, तो थ्री। और जेड क्या आएगा तो जेड निकालना है तो जेड को भूल जाओ, बाकी दोनों को मल्टीप्लाई करो तो टू यहाँ पे और यहाँ कुछ नहीं तो वन, तो ये आ जाएगा six ratio three ratio two. ये फर्स्ट आंसर आ गया। What equal installment of annual payment will discharge a debt of which is due as rupees 848 at the end of 4 year at 4% per annum simple interest? कहता है 848 रुपए की धनराशि जो है 4% वार्षिक साधारण ब्याज की दर से 4 वर्ष के अंत तक चुकाना है, है ना। तो उसके द्वारा चुकाई गई प्रत्येक किस्त कितनी होगी? मतलब ये कह रहा है 848 रुपए चुकाना है, 4% इंटरेस्ट है और 4 साल में देना है, तो प्रत्येक किस्त कितने का होगा? सपोज कर लो जो किस्त है वो 100 रुपए का है, ठीक है। तो पहला जो वो 100 रुपए देगा तो उस पर कोई इंटरेस्ट पे करेगा क्या? नहीं। मान लो मैं आपसे आज पैसे ले रहा हूं और आज ही आपको 100 रुपए दे रहा हूं, तो आप मेरे से पहले पे कोई इंटरेस्ट नहीं लेंगे। अब जो मैं पहला ईयर था, अब ये दूसरे साल, जब मैं दूसरे ईयर आपको 100 रुपए देने जाऊंगा तो आप मुझे क्या कहोगे कि भाई ये 100 रुपए आपने मुझे एक साल यूज करने के बाद दिया है, तो मुझे एक साल का इंटरेस्ट दो। तो मैं इंटरेस्ट दूंगा 4%, तो कितना दूंगा 104 रुपए, ठीक है। फिर तीसरे ईयर जब मैं ये वाला 100 रुपए दूंगा तो आप कहोगे भाई साहब ये 100 रुपए आपने मुझे 2 साल के बाद दिया है, तो 2 साल का इंटरेस्ट दो, तो एक साल का 4%, तो 2 साल का 8%, तो 108 रुपए ये हो गया। फिर जो चौथा जाऊंगा देने के लिए लास्ट वाला, तो आप कहोगे कि सर ये आपने मुझे 3 साल के बाद दिया है, तो 3 साल का इंटरेस्ट दो इस 100 रुपए पे, तो चार तिये बारह परसेंट दूंगा, तो 112 रुपए। देखो कितना पे कर दिया, आठ दो दस चार चौदह, एक एक दो, एक दो तीन चार, चार सौ चौबीस रुपए, ठीक है ना। लेकिन क्वेश्चन कहता है पूरा पेमेंट होना चाहिए 848 का, 2 से मल्टीप्लाई कर दो, 2 हर जगह कर दो, किस्त में भी कर दो, तो एक किस्त कितने का बना, 200 रुपए का।
Fifteenth, if the difference between the simple interest and compound interest on a sum of money for two year at four percent, मैंने सिखाया था आपको कि दो साल का हम ग्राफ कैसे बनाते हैं, एक्स, एक्स और वाई। फोर परसेंट क्या होता है, वन बाई ट्वेंटी फाइव। तो आपको मैंने बताया था कि वन हम हमेशा यहाँ रखते हैं और ये ट्वेंटी फाइव यहाँ पे रखते हैं, ठीक है। और यहाँ से यहाँ आने के लिए हम क्या करते हैं, उल्टा मल्टीप्लाई कर देते हैं इस रेशियो का। तो पच्चीस में हम यदि ट्वेंटी फाइव बाई वन मल्टीप्लाई करेंगे तो छह सौ पच्चीस आएगा ये। अब ये होता है तुम्हारा डिफरेंस। ये डिफरेंस क्या रहा है इस टाइम वो कि आठ सौ रुपए है, तो वन में आठ सौ कैसे बनाओगे, आठ सौ से मल्टीप्लाई करके, तो आठ सौ यहाँ भी मल्टीप्लाई कर दो तो कितना आ जाएगा, आठ पंजे चालीस, चार आठ दूनी सोलह, चार बीस, दो आठ छह अड़तालीस और दो पचास, और दो जीरो ऑलरेडी है, तो तीन दो पाँच जीरो बी में। The compound interest on a sum of money, question number sixteen है, the compound interest on a sum of money, ये कंपाउंड इंटरेस्ट का क्वेश्चन है, of rupees five thousand at eight percent per annum, पांच हजार रुपए पे आठ परसेंट से नौ मंथ का इंटरेस्ट क्या होगा यदि इंटरेस्ट क्वार्टरली लिया जाए, मतलब यदि हर तीन महीने पे लिया जाए तो नौ महीने में कितना इंटरेस्ट बनेगा। तो कुछ नहीं करना भाइयों, देखो आपको ये नौ, नौ महीने में कितनी बार तीन महीने आएगा, पहला तीन महीना, फिर दूसरा तीन और फिर थर्ड थ्री, तो तीन का ग्राफ बनेगा, ठीक है ना। अब देखो ग्राफ कैसे बनाओगे। अब ये आठ परसेंट है ना, आठ परसेंट तो पूरे ईयर का है, बारह मंथ का आठ परसेंट है, हमें तो बस तीन महीने का चाहिए, तो बारह से डिवाइड करोगे तो एक का और तीन से मल्टीप्लाई करोगे तो तीन महीने का आ जाएगा, चार दुनिया आठ, दो परसेंट। तो पांच हजार का पहले मुझे देना पड़ेगा दो परसेंट पहले तीन, पहले तीन महीने में, तो दो परसेंट कितना आ जाएगा इसका, पांच दूनी दस और जीरो, सौ रुपए, दो परसेंट आएगा। दूसरे ईयर, दूसरे ईयर में पहले इसका इंटरेस्ट पे करूंगा दो परसेंट यानी सौ रुपए, और फिर इंटरेस्ट का इंटरेस्ट पे करूंगा इस इंटरेस्ट का दो परसेंट यानी दो रुपए। अब जब मैं तीसरे ईयर पे आऊंगा तो मुझे यहां तक का इंटरेस्ट पे करना होगा। कंपाउंड इंटरेस्ट का मीनिंग ही होता है इंटरेस्ट के ऊपर इंटरेस्ट, तो पहले मैं इस पांच हजार पे पे करूंगा दो परसेंट यानी सौ रुपए, फिर इस सौ का दस दो परसेंट यानी दो रुपए, फिर इस सौ का दो परसेंट दो रुपए, फिर इस दो का दो परसेंट तो कितना होगा, दो का दो परसेंट, दो दूनी चार, point zero four, point zero four, ठीक है। तो देखना मैंने कितना इंटरेस्ट पे कर दिया, एक सौ, दो सौ, तीन सौ, तीन सौ छः, तीन सौ छः पॉइंट जीरो फोर है क्या, ये रहा सी में।
नो सेवनटीन्थ क्या कहता है देखो, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। ए कैन कंटेन, एक कंटेनर है, एक बर्तन है जिसमें दो मिक्सचर है, ए और बी, ए और बी किस रेशियो में है? सेवन रेशियो फाइव में। अब इसने क्या कहा, when nine litre mixture drawn, इसमें से नौ लीटर निकाला, तो भाई जब आप नौ लीटर निकालोगे तो क्या निकलेगा, ए और बी इसमें मिक्स है ना, तो दोनों निकलेगा। और कितना निकलेगा दोनों, जिस रेशियो में होते हैं उसी रेशियो में निकलता है। तो ए सात लीटर निकलेगा तो बी पांच लीटर निकलेगा, तो टोटल कितना निकल गया, बारह लीटर। निकालना कितना था, नौ, इस बारह को नौ बना दो, नौ बटे बारह से मल्टीप्लाई करके, तो यहां भी करो यहां भी करो, तो ये कितना निकला, सात गुने नौ बटे बारह, और बी कितना निकला, पांच गुने नौ बटे बारह। ठीक है, अब उसके बदले क्या किया, ये जो बी है उतना डाल दिया, नौ लीटर निकाला और उतना ही बी मिला दिया इसके अंदर। ठीक है, तो उससे हुआ क्या कि अब ये रेशियो सेवन रेशियो नाइन हो गया। अब देखो ये पहले कितना था, सात पांच बारह लीटर, नौ लीटर निकाला था तो ए बी दोनों निकला था और उतना ही फिर बी मिला दिया, तो भाई नौ सात सोलह, ये सोलह क्यों हो गया, ये दोनों तो सेम होना चाहिए था ना टोटल क्वांटिटी तो, क्योंकि जितना नौ लीटर निकाला उतना फिर मिला दिया, तो दोनों को सेम करो, बारह चौके अड़तालीस, सोलह तीन अड़तालीस, तो चार अब तुम्हें यहां भी मल्टीप्लाई करना होगा, चार यहां भी मल्टीप्लाई करना होगा, तीन यहां और यहां, तो इसका जो प्रॉपर रेशियो आएगा, करेक्ट रेशियो, वो आएगा सात चौके अट्ठाईस ये था और बीस ये था और इक्कीस ये था और नौ तीन सत्ताईस ये था, ये है इसका करेक्ट रेशियो। अब देखो सुनो, जब आपने नौ लीटर निकाला था तो ए भी निकला था और बी भी निकला था, लेकिन जब मिलाया तो बी मिलाया, इसका मतलब बी के बदले तो बी चला गया, लेकिन ए के बदले कौन गया अब, अब ए के बदले बी चला गया, इसलिए देखो ए जितना कम हुआ होगा, सेवन रेशियो ए कम हुआ, उतना बी ज्यादा हो गया, क्योंकि ए के बदले आपने बी मिलाया सारा, ठीक है ना, बी ज्यादा हो गया। तो भाई जो ए निकला वो कितना निकला, सेवन रेशियो, और लीटर में कितना निकला है ए, seven into nine by twelve, काट दो, तीन तीन नौ, तीन चौके बारह, थ्री बाई फोर, एक रेशियो आर का वैल्यू थ्री बाई फोर। तो पूछ रहा है ये हमसे how many litre liquid A, पहले ए कितना लीटर था, तो अट्ठाईस रेशियो था ना, अट्ठाईस रेशियो ट्वेंटी एट, और रेशियो की वैल्यू कितनी आई है थ्री बाई फोर, तो मल्टीप्लाई कर दो थ्री बाई फोर, चार सत्ते चार सत्ते अट्ठाईस, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन लीटर था। ये थोड़ा अच्छा क्वेश्चन था, वीडियो को रोक रोक के दो तीन बार देखो। There are two hundred twenty five rupees consisting of, अच्छा एक देखो थैला है, इसमें दो सौ पच्चीस रुपए है, ठीक है, जिसमें एक रुपए का सिक्का है, पचास पैसे का सिक्का है और पच्चीस पैसे का सिक्का है। ठीक है, and their number in the order, और इनका जो नंबर है वो किस रेशियो में, eight ratio five ratio three. देखो इस क्वेश्चन में दो वेरिएंट है, जब भी यहाँ पे रुपए दिया होगा तो नंबर का रेशियो देगा, और जब यहाँ पे सिक्कों का संख्या दिया होगा नंबर, तो यहाँ पे जो वो रेशियो देगा वो उनके वैल्यू का, मॉनेटरी वैल्यू का। ठीक है, अब इस एन को हमें किसमें चेंज करना है, रुपए में, क्योंकि इस डब्बे में तो रुपए है, तो रुपए में चेंज करो। कैसे करोगे, आठ सिक्के एक रुपए के, एट कॉइन एक रुपए के, एट रुपए होगा। फाइव सिक्के पचास पैसे के, पचास पैसे के पांच सिक्के, तो कितने रुपए होंगे, पचास सिक्के के पांच रुपए, प-, पचास, अ, पैसे के पांच सिक्के, तो चार सिक्के में एक रुपए होगा, सॉरी, अ, दो सिक्के में एक रुपए, दो रुपए, ढाई रुपए होगा, यानी फाइव बाई टू। ठीक है ना। और पच्चीस पैसे के तीन सिक्के कितने होंगे, पचहत्तर, पच्चीस, पच्चीस और पच्चीस, पच्चीस पचास, पच्चीस थे पचहत्तर, पचहत्तर पैसे होंगे। सौ से डिवाइड करोगे रुपए में चेंज करने के लिए, पच्चीस से पचहत्तर, पच्चीस चौके सौ, तो थ्री बाई फोर आ जाएगा। तो टोटल रुपए कितने हो गए भाई, ऐड कर लो, चार आठ, अब इसके नीचे कुछ नहीं तो वन, तो टोटल ऐड करो तो कितना आएगा, आठ चौके बत्तीस प्लस पाँच दूनी दस प्लस तीन, तो बत्तीस दस बयालीस और तीन पैंतालीस बाई फोर, इतने रुपए जो है बैग में है। लेकिन क्वेश्चन तो कहता है दो सौ पच्चीस है, तो इस पैंतालीस बटे चार को मुझे दो सौ पच्चीस बनाना है बस, तो कुछ नहीं करना है, इसको दो सौ पच्चीस से मल्टीप्लाई कर दो। अब ये चार हटाना है, चार ऊपर मल्टीप्लाई कर दो, और ये पैंतालीस भी नीचे ना मुझे, ये यहाँ मल्टीप्लाई कर दो। मतलब इस पैंतालीस बटे चार को यदि तुम इस नंबर से मल्टीप्लाई करोगे तो ये क्या बन जाएगा, दो सौ पच्चीस। देखो पैंतालीस पैंतालीस कटा, चार चार कटा, दो सौ पच्चीस आ जाएगा। तो यही नंबर हर जगह मल्टीप्लाई होगा। तो इसने पूछा क्या है, पचास पैसे के सिक्के कितने हैं, the number of one rupee coin. तो वन रुपी के कॉइन आठ है रेशियो में, तो आठ, और रेशियो का वैल्यू कितना आया है, two twenty five into four upon forty five. काट दो अब इसको, पांच नहीं पैंतालीस, पांच चौके बीस, पचे पच्चीस, नौ पचे पैंतालीस, पांच चौके बीस और बीस अठे आठ दूनी सोलह, एक सौ साठ। ठीक है, next, a box has two hundred ten coin. अब देखो इसमें नंबर दे दिया है, किसमें दो सौ दस कॉइन है, किसके किसके, एक रुपए के, पचास पैसे के और पच्चीस पैसे के। और उनका जो मोनेटरी वैल्यू है, यहाँ पे कह रहे हैं उनका वैल्यू मतलब पैसे, यानी एक रुपए से तेरह रुपए है, पचास पैसे से ग्यारह रुपए है, वन रुपी एंड फिफ्टी पैसे, बस एक रुपये और पचास पैसे है, ठीक है ना।
तो अब हमें क्या करना है, इसको नंबर में कन्वर्ट करना है। तो तेरह रुपए, तो एक रुपए के कितने सिक्के होंगे तेरह रुपए में? तेरह। ग्यारह रुपए पचास पैसे के कितने सिक्के होंगे? बाईस। टोटल सिक्के कितने आ गए? पांच और ये तीन। लेकिन क्वेश्चन तो कहता है कुछ और, टोटल सिक्के कितना कहता है? दो सौ दस, ठीक है ना। तो पैंतीस को दो सौ दस कैसे बनाओगे नहीं पता, तो दो सौ दस को पैंतीस से डिवाइड कर दो, पांच सत्ते पैंतीस, पांच चौके बीस, पांच दूनी दस, सात छह बयालीस, छह से मल्टीप्लाई करके, तो छह हर जगह मल्टीप्लाई होगा, ठीक है ना। The number of one rupee coin is, तो वन रुपी का कॉइन पूछा है तो यहाँ तेरह में मल्टीप्लाई कर दो छह, तेरह छह अठहत्तर, सेवेंटी एट आ गया। A and B assign to do a job for an amount of twelve hundred. A और बी को किसी पैसे के लिए बारह सौ रुपए मिलने हैं, ठीक है ना। ए कितने दिन में उस काम को कर सकता है? पंद्रह दिन में। और बी उस काम को कितने दिन में कर सकता है? बारह दिन में। और सी की हेल्प से ये लोग इस पूरे काम को पांच दिन में कर देते हैं, तो सी को कितना पैसा मिलेगा? अब यहां से बात सुनो, जो जितना काम करेगा उतना पैसा मिलेगा। तो इन दो नंबर से यहां पे ले लो कोई नंबर, साठ ले लो। ए का कितना आ जाएगा एक दिन का काम? पंद्रह चौके साठ। बी का ट्वेल्व फाइव जा सिक्सटी। सी का नहीं पता हमें, तो सी का सी रहने देते हैं, ठीक है। अब इसने क्या कहा है कि with the help of C, C की सहायता से ये पूरा काम पांच दिन में खत्म कर देते हैं। इसका मतलब ए ने पांच दिन तक काम किया है, तो ए ने कितना काम किया? बीस। बी ने भी इसका मतलब पांच दिन तक काम किया होगा, पांच दिन में और एक दिन में पांच काम, यानी बी करता है पच्चीस काम टोटल। तो सी कितना काम करेगा? देखो टोटल पैंतालीस हो गया वर्क, साठ में से पैंतालीस वर्क तो इन दोनों ने कर दिया, तो बचा कितना? पंद्रह वर्क। ये कौन करता है? सी। अब इसको आप ऐड कर लो, इसको बीस, इसका मतलब ये वर्क का रेशियो है तो पैसा भी इस रेशियो मिलेगा, पांच पांच दस, जीरो एक, दो दो चार और दो छह। लेकिन क्वेश्चन कहता है ये साठ रुपए नहीं चाहिए, ये चाहिए बारह सौ रुपए। तो छह दूनी बारह, एक जीरो है, एक जीरो लगाओ, दो सौ से मल्टीप्लाई करो, दो सौ हर जगह कर दो, सी में भी दो सौ मल्टीप्लाई कर दो, कितना आएगा? पंद्रह दूनी तीस और डबल जीरो, तीन हजार। आ, कितना आएगा? आ, कितने से मल्टीप्लाई? छह दूनी बारह, बारह सौ है ना, बारह सौ। यहाँ थोड़ा सा रुको दो मिनट, क्या मिस्टेक कर दिया? पाँच पाँच दस, एक दो दो चार दो छः, बारह सौ होना चाहिए, तो छः दूनी बारह, बीस से मल्टीप्लाई होगा ना, तो यहाँ पे साठ को बारह सौ बनाने के लिए बीस से मल्टीप्लाई होगा, तो बीस हर जगह मल्टीप्लाई होगा, यहाँ यहाँ यहाँ, तो सी को कितना मिल गया? पंद्रह गुने बीस, यानी पंद्रह दूनी तीस और जीरो, तीन सौ रुपये। चलिए आगे बढ़ जाते हैं।
If 10 men or 20 women or 40 children can do a piece of work in 7 month, then 5 men, 5 women and 5 children together can do the work. देखो ये क्या कह रहा है, 10 पुरुष मैन या 10 20 विमेन या 40 बच्चे चाइल्ड किसी काम को कर सकते हैं 7 महीने में। ठीक है, तो 7 यहां मल्टीप्लाई होगा, 7 यहां, 7 यहां, तो आपस में कट ही जाएंगे, तो मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं है। रेशियो निकालो, 10 एकम 10, 10 दूनी 20 और 10 चौके 40। ये आ गया मैन विमेन और उसमें रेशियो कि एक मैन दो विमेन के बराबर और दो विमेन चार चिल्ड्रन के बराबर। तो अभी क्या कहता है, 5 मैन प्लस 5 विमेन प्लस 5 चिल्ड्रन मिलकर इस काम को कितने दिनों में करेंगे। तो हमें क्या करना है, इन सब को एक किसी में चेंज कर लो, मैन मैन में या चाइल्ड चाइल्ड में। चलो मैन मैन में करते हैं, तो ये तो 5 ही मैन रह जाएगा, मैन मैन में करना है तो 5 मैन, ये 5 विमेन। अब 5 विमेन को मैन में कन्वर्ट करो। देखो 2 विमेन इक्वल टू 1 मैन। अब इस यहाँ पे मुझे 2 नहीं चाहिए, मुझे 5 चाहिए, तो 5 से मल्टीप्लाई कर दो और 2 से डिवाइड कर दो, ये 2 2 कट जाएगा, 5 आ जाएगा, तो 5 बाई 2 यहाँ भी करो। ठीक है, तो 2 women equal to five women, five man, sorry 5 women equal to क्या आ जाएगा, 5 बाई 2 मैन, ये आएगा ना, 2 5 बाई 2 5 बाई 2, यहाँ 1 था तो हाँ 5 बाई 2 मैन। अब चिल्ड्रन पे आ जाओ, 5 चिल्ड्रन इक्वल टू 5 चिल्ड्रन जो है हमें इनको कन्वर्ट करना है मैन में, तो 4 चिल्ड्रन इक्वल टू 1 मैन, तो 5 चिल्ड्रन इक्वल टू हमें इसको 5 करना है, 5 बाई 4 कर दो, यहाँ भी 5 बाई 4 करो तो 5 बाई 4 आएगा, 5 बाई 4 मैन। तो टोटल मैन कितने हो गए देख लो, 4, तो 5 चौके 20 मेल और 2 दूनी तो 5 दूनी 10 मेल प्लस 5 मेल, ठीक है ना। तो कितने हो गए टोटल, 20 10 30 5 35, 35 जो है मेल, 35 बटे 4 मेल हो गए, ठीक है ना। अब यहां पे एक फॉर्मूला लगा दो मैन इनटू डे का। देखो पहले 10 मैन कितने दिन में करते थे, 7 दिन में, 7 मंथ में, ठीक है। तो अब ये 35 बटे 4 लोग कितने दिन में करेंगे, 35 बटे 4, तो 4 ऊपर ही चला जाना है, तो 7 पंचे 35, 5 दूनी 10, 4 दूनी 8, 8 मंथ में करेंगे ये।
अभी क्या कहता है ये, two pipe are independently filled a bucket in 20 minute and 25 minute. देखो ये दो बकेट है, ये इसको 20 मिनट में भर सकता है और ये 25 मिनट में भर सकता है, ठीक है। Both are open together for 5 minute, इन दोनों को 5 मिनट के लिए खुला छोड़ दिया गया, ठीक है। यहां पे पहले ले लो तुम 100, तो 20 पंचे 100, 25 चौके 100, ठीक है। 5 मिनट के लिए पहले खुला छोड़ा गया, तो भाई 1 मिनट में कितना भरेगा ये दोनों मिलके, 9, तो 5 मिनट में कितना भर देगा, 45। और फिर क्या किया गया, 5 minute after which the second pipe is turn off, उसके बाद इस पाइप को बंद कर दिया गया, ठीक है। और अब जो ये पहला पाइप है, फर्स्ट पाइप, इससे इसे भरना है 45 को, तो हमें जो ये फर्स्ट पाइप है टोटल इसको भरना है 45 और ये पर मिनट बढ़ता है 5, तो 5 नहीं 45, इसको एक्स्ट्रा कितना टाइम लग जाएगा, 9 मिनट। नहीं, क्वेश्चन कुछ और क्या कह रहा है, What is the time taken by the first pipe alone to fill the remaining portion? अच्छा, फर्स्ट पाइप अलोन कितने में भरेगा, ठीक है ना, रिमेनिंग पोर्शन को, तो 45 तो रहा कितना, रहा कितना, 55 खाली रह गया ना, 100 में से 45 भर गया तो 55 खाली रहा। अब इसको फर्स्ट पाइप को भरना है, उसका स्पीड है 5, तो कितना आ जाएगा कट के 11, यानी 11 लीटर पर मिनट जो है ये वैल्यू है इसका, समझे। देखो फिर से एक बार बताता हूं मैं, ये 20 मिनट में भर सकता है, ये 25 मिनट में भर सकता है, मैंने यहाँ 100 ले लिया, ठीक है, यानी इसका 1 मिनट का 5, इसका 1 मिनट का 4, तो ये 9 लीटर भरते हैं। लेकिन क्वेश्चन कहता है 45 लीटर, तो 5 से मल्टीप्लाई करो, तो 5 यहाँ भी करो, यहाँ भी करो, यहाँ, यहाँ, हर जगह करो, तो 100 में, आ, 5 मिनट में ये लोग भरते हैं दोनों मिलके, पहले, पहले 5 मिनट तक दोनों ने काम किया तो 45 किया, ठीक है। अब 100 में से 45 माइनस कर दो, कितना बच गया, 55। अब बी को बंद कर दिया गया और पहला जो पाइप है ना उससे चलाना है, तो उसका रेशियो, आ, उसका एक दिन का वर्क कितना है, 1 मिनट का 5, तो 5 से डिवाइड कर दिया 11, मतलब 11 मिनट में आगे बढ़ देगा ये फर्स्ट अकेला बचा हुआ को। चलिए ट्वेंटी थर्ड पे आ जाओ। A constable follow a thief, देखो ये कांस्टेबल है और ये थीप है, दोनों के बीच में 200 मीटर की दूरी है, ठीक है। ये 8 से दौड़ता है और ये 7 से दौड़ता है, तो दोनों के बीच में हर घंटे ये 1 किलोमीटर ज्यादा आएगा, 1 किलोमीटर मीन्स 1000 मीटर ज्यादा आएगा। लेकिन क्वेश्चन कहता है कि, अ, the constable would catch the thief in, कितने मिनट में कैच कर लेगा? तो भाई हर घंटे ये 200 मीटर ज्यादा दौड़ेगा, ठीक है ना, हर घंटे 1 किलोमीटर ज्यादा दौड़ता है ना ये, तो 200 मीटर कितनी देर में दौड़ लेगा, है ना, 1 किलोमीटर पर आवर ज्यादा दौड़ता है, इसका मतलब हर 60 मिनट में ये दौड़ता है 1000 मीटर, तो 1 मिनट में कितना दौड़ता होगा, इतना।
ठीक है ना, लेकिन हमें तो 200 का निकालना है ना, छोड़ो। 1000 मीटर वो दौड़ता है 60 मिनट में, तो 200 पकड़ना है ना इसको, तो इसको 200 बनाओ। कैसे बनाओगे? आ, ऐसे कर लो इसको, 1000 यहाँ डिवाइड कर दो तो एक का निकल गया, 200 को ऐसे मल्टीप्लाई कर लो तब भी हो जाएगा, 12 मिनट लग जाएगा, ठीक है ना। आगे आ जाओ। देखो P और Q दो, दो पॉइंट है, यहाँ P है और यहाँ Q है, ठीक है, P और ये Q, दोनों ट्रेन इधर की तरफ चलें, इस क्वेश्चन में ऐसा कह रहा है, ठीक है। इसकी स्पीड 24 है, इसकी 18 है, और P से Q के बीच की दूरी 27 है, ठीक है। अब ये दोनों किसी R पॉइंट पे मिलते हैं यहाँ पे, तो हमसे Q और R का डिस्टेंस पूछ रहा है, ठीक है। आपको मैंने सिखाया था कि जब दोनों सेम तरफ जा रहे हो तो हम दोनों में से बड़े में से छोटे को माइनस करके स्पीड निकालते हैं। तो 24 में से 18 गया तो 6 आ गया speed, upon distance upon time. तो टाइम क्या आएगा, डिस्टेंस अपॉन 6। तो डिस्टेंस क्या है दोनों के बीच में, पी क्यू के बीच में 27/6, ये टाइम आ गया, ठीक है ना। इतने टाइम के बाद ये एक दूसरे से मिलेंगे आर पॉइंट पे, तो भाई क्यू से आर की दूरी क्या होगी, क्यू कितना चल लेगा, तो distance equal to speed into time. तो डिस्टेंस स्पीड क्या है क्यू की, 18 है, और टाइम कितने के बाद मिला है, सत्ताईस बाई छह, छह तीन अठारह, सत्ताईस तीन इक्यासी, यानी क्यू से आर की दूरी 81 किलोमीटर है। Next, a man rows upstream 36 kilometre and downstream 48 kilometre, taking 6 hour each time, the speed of the current is. देखो ये कह रहा है ये एक बार अपस्ट्रीम जाता है तो इस, तो ये 36 किलोमीटर जाता है। A man rows upstream 36 kilometre, 36 kilometre 6 घंटे में गया, तो 6 किलोमीटर पर आवर की इसकी स्पीड रही। और जब ये आया वापस तो 48 किलोमीटर आया, 48 किलोमीटर, ठीक है, 6 आवर में ही, तो छह अठारह अड़तालीस, आते वक्त इसकी स्पीड कितनी थी, 8 किलोमीटर पर आवर, ठीक है। तो कहता है स्पीड ऑफ द करंट, तो हमें अप स्ट्रीम और डाउन स्ट्रीम दोनों स्पीड दिया होता है, तो बोट का स्ट्रीम आएगा पहले या मैन का स्पीड, वो कितना आएगा, छह प्लस आठ बाई दो, चौदह बटे दो, यानी 7 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से वो मैन तैरता है रियल में। और यदि हमें पूछा है करंट की स्पीड, तो करंट की स्पीड हम निकालते हैं बड़े में से छोटे को माइनस करके 2 से डिवाइड कर दो, टू बाई टू यानी 1 आ गया। 1 किलोमीटर पर आवर जो है करंट की स्पीड होगी।
नेक्स्ट अरेंजमेंट का क्वेश्चन है। अरेंज इन असेंडिंग ऑर्डर, बढ़ते हुए क्रम में लगाना है, आरोही क्रम में बढ़ते हुए क्रम। तो पहले हमें छोटा चाहिए, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा। देखो ये ए-, हमें इन दोनों में पता करना है कौन सा छोटा है। तो आठ चौके बत्तीस, सात पंचे पैंतीस, कौन सा छोटा? ये वाला छोटा, ठीक है। फिर देखो इन दोनों में सात चौके अट्ठाईस, छह पंचे तीस, स्टिल ये छोटा है अभी भी। फिर छह चौके चौबीस, पचे पच्चीस, ये छोटा हो गया। सबसे छोटा फाइव बाई सिक्स, तो फाइव बाई सिक्स तो एक ही में है, बी में, बी ही आंसर होगा फिर। हम्म। इंक्रीजिंग ऑर्डर में लगाना है ना, तो सबसे छोटा इसमें कौन है? देखो एक तरीका तो होता है नीचे का इक्वल करना, लेकिन वो बहुत टफ टाइम, बहुत टफ है वो, एलसीएम निकालो ये निकालो। इससे अच्छा हम यही वाला तरीका करते हैं, आठ चौके बत्तीस, सात पंचे पैंतीस, तो छोटा था ये, ठीक है। अब हमें इन दोनों में से छोटा निकालना है, तो सात चौके अट्ठाईस और छः पंचे तीस, तो यही छोटा है। फिर छः चौके चौबीस और पाँच पच्चीस, तो चार बाई फाइव छोटा है ना, सॉरी सॉरी चार बाई फाइव छोटा है, तो चार बाई फाइव तो तीन में है, तो पहला चार बाई फाइव आ गया छोटा। अब इसको हटाओ, अब इनमें देखो सात सत्ते उनचास, आठ छः अड़तालीस, तो ये रह गया, ये गया। अब छः छः छत्तीस और छः पंचे तीस, तो ये छोटा, तो इस चार बाई फाइव से थोड़ा सा बड़ा है फाइव बाई सिक्स। कौन से में है ऑप्शन ऐसा? देखो ये रहा ऑप्शन, और किसी में है ही नहीं। Next question, a number when divided successively by 4 and 5 leave remainder 1 and 4. When the same number successively divided by 5 and 4, what would be the remainder? कहते हैं जब किसी दो संख्या को उत्तरोत्तर 4 और 5 से भाग किया जाता है तो शेषफल 1 और 4 आता है। देखो तो पहले 4 से भाग किया, फिर 5 से डिवाइड किया, पहले 4 से फिर 5 से। जब 4 से डिवाइड किया तो रिमाइंडर क्या आया 1, और जब 5 से डिवाइड किया तो रिमाइंडर क्या आया 4। तो पहले इसकी हेल्प से वो नंबर निकालेंगे कि वो नंबर कौन सा है। तो 5 प्लस क्या करते, इधर से इधर जाओगे तो ऐड करोगे, 5 प्लस 4 9, फिर ऐसे आओगे तो मल्टीप्लाई कर देना, 4 चौके 16 है, फिर ये ऐड होगा तो 17 है, यानी वो नंबर है 17 है। अब इस नंबर 17 को यदि हम 5 और 4 से डिवाइड करें तो सक्सेसिव रिमाइंडर क्या होगा ये पूछ रहा है। तो पहले 5 से करो, तो 5 तीय 15, तो बचेगा कितना रिमाइंडर, यहां मैं रिमाइंडर लिख रहा हूं 2। फिर इस 3 को डिवाइड करना होगा हमें 4 से, अ, पांच तीय पंद्रह, पांच तीय पंद्रह, सोलह सत्तर दो बच गया। फिर तुम 4 से 3 को डिवाइड करोगे तो रिमाइंडर, अब, अब डिवाइड तो होगा नहीं, तो रिमाइंडर थ्री, थ्री रह जाएगा, 2 3 इज द आंसर।
ये कह रहा है ये कौन से नंबर से डिविजिबल है, ठीक है ना। तो इसमें क्वेश्चन में मैंने आपको पहले भी सिखाया था कि मिनिमम कितना है, 25 ना, तीस की तीन की पावर 25 कॉमन ले लो, तो यहाँ क्या बचेगा 1, यहाँ क्या बचेगा 3, क्योंकि एक ये तीन छब्बीस हो जाएगा, फिर यहाँ 3 का पावर स्क्वायर और यहाँ 3 की पावर क्यूब बचेगा। तो 3 की पावर 25 इंटू ये क्या हो गया, तीन एक चार, तीन तीन नौ, तीन तीन नौ तीन सत्ताईस, ठीक है ना, 27 और 3 30 और 10 40 हो गया ये। तो ये किससे कट जाएगा, सोलह पं-, नहीं सोलह से कटेगा, आठ दूनी सोलह, आठ पंचे चालीस, पच्चीस से कटेगा क्या, 3 से कटेगा क्या, तीन तीस से कट जाएगा क्या, हाँ 30 से कट सकता है। देखो 25 से तो नहीं कटेगा, 30 से कट जाएगा, 16 से भी नहीं कटेगा, 11 से नहीं भी, 30 से इसलिए कट जाएगा, हम इसको ऐसे लिख सकते हैं ना, 3 की पावर 25, तो 3 की पावर 24 ही लिख लो, एक तीन अलग कर लो और 40 अलग कर लो, नीचे 30 से डिवाइड करके देखो ये कट गया, देखो जीरो जीरो कट गया और 3 से 3 कट गया, तो पूरा कट गया ना, इसका मतलब 30 से कटेगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या है, 7 की पावर 19 है प्लस 2 है, ठीक है, और इसको हमें 6 से डिवाइड करके शेषफल निकालना है, क्या होगा। तो देखो भाई, मैंने आपको एक वीडियो, अ, फर्स्ट या सेकंड में बताया था कि हम कैसे ऐसे केस में निकालते हैं। 7 की पावर 19 है बाई 6 प्लस 2 की पावर 6, ठीक है। अब जब हम इसको रिमाइंडर निकालते हैं तो हम इस 6 को ना इसके अंदर लिखते हैं साथ में, कैसे लिखेंगे, 6 प्लस 1 7 आ गया ना 6 यहां ऊपर, उन्नीस by six plus two by six. अब हम जब इसका रिमाइंडर निकालते हैं तो मैंने सिखाया था ये ए होता है ये बी होता है, तो ए की पावर 0 और बी की पावर एन, यानी जितना पावर है उतना आएगा, प्लस 2 को डिवाइड करोगे 6 से तो रिमाइंडर क्या आएगा, 2 ही आएगा, ठीक है ना। 2 को 6 से डिवाइड करोगे तो पूरा डिवाइड तो होगा नहीं, तो क्या बचेगा, 6 0 या 0, तो 2 आएगा रिमाइंडर। तो अब इसका किसी का भी पावर 0 1 इंटू ये 1 है, 1 की पावर 19, 1 प्लस 2 तो कितना आएगा, 1 और 2 क्या आएगा, 3 आएगा, 2 और ये 1 3, 3 आ गया आपका answer. How many number are less than 1000 are multiple of 10 and 13। अब 10 और 13 दोनों का मल्टीपल है, तो क्या करो 10 और 13 का एलसीएम निकालो, तो क्या आएगा 130, 130 से भाग कर दो 1000 को, तो 130 में 6 से कर दो, 0 6 तीन अठारह, छह कम छह एक सात, तो बचेगा 0, 10 में से 8 गया 2, 9 में से 7 गया ज़्यादा और सात से करो फिर, जीरो सात तीन इक्कीस, दो सात कम सात, दो नौ, तो नब्बे बच जाएगा, ठीक है ना। तो इसने क्या कहा कि कितने मल्टीपल आएंगे, तो सेवन मल्टीपल आएंगे। देखो सात बार डिवाइड हो गया ना, तो सेवन मल्टीपल आएंगे जो एक सौ तीस से डिवाइड हो जाएंगे, यानी कि टेन और थर्टीन दोनों से डिवाइड हो जाएंगे। In a division sum divisor, जब एक भाग करते हैं तो कहता है डिवाइजर, डिवाइजर मीन्स भाजक, जो भाजक है वो कोशिएंट, मत कोशिएंट का मीनिंग भागफल से दस गुना है, ten time the ten time the quotient, मतलब कोशिएंट यदि वन है तो डिवाइजर दस है, भाजक दस है। फिर कहता है and five times the remainder, और जो ये डिवाइजर है ये, ये रिमाइंडर से फाइव टाइम है, तो रिमाइंडर को यदि मैं सोचो टू रख लूं तो इसका फाइव टाइम टेन हो जाएगा। ये कहता है if the remainder is forty six, यदि ये फोर्टी सिक्स हो तो डिविडेंड भाज्य निकालो कितना होगा। तो भाई भाज्य डिविडेंड क्या होता है, divisor into quotient plus remainder, ठीक है। अब भाई ये टू की जगह फोर्टी सिक्स है तो ट्वेंटी थ्री से मल्टीप्लाई, ट्वेंटी थ्री यहां भी करो, ट्वेंटी थ्री यहां भी मल्टीप्लाई करो, ये दो सौ तीस आ जाएगा और ये ट्वेंटी थ्री आ जाएगा। तो क्वेश्चन क्या कहता है, दो सौ तीस को तेईस से मल्टीप्लाई करो प्लस फोर्टी सिक्स ऐड करो, तो तेईस गुने तेईस पाँच सौ उनतीस होता है ना, तीन तीन नौ, तीन दूनी छः, तीन दूनी छः, छः छः बारह, दो एक, दो दूनी चार एक पाँच, और ये प्लस फोर्टी सिक्स, तो कितना होगा, छः नौ चार तेरह एक दो एक तीन और पाँच, five three three six D. देखो यूनिट डिजिट निकालना है हमें। देखो जीरो पाँच छः, जीरो पाँच छः एक, इनका यूनिट डिजिट हमेशा सेम होता है, तो इसका पांच ही रहेगा, छह का छह ही रहेगा, तीन का देखो पावर साइकिल, तो तीन तीन नौ तीन सत्ताईस तीन इक्यासी तीन दो सौ तैतालीस, मतलब चार बार में रिपीट होता है। तो चौवन बार में कितनी बार रिपीट होगा, फिफ्टी फोर को थ्री से डिवाइड कर दो, थ्री वन जा थ्री, टू फोर, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, ठीक है। तो कुछ नहीं बचा पावर, चौवन है ना, और कितनी बार, अरे चार बार में होता है, एक दो तीन चार, चार बार में होता है, गलती कर रहा हूं मैं। तो एक बार में डिवाइड करो तो यहाँ पे वन आएगा और ये फोर आएगा, फिर चार तीन बारह दो चौदह, ठीक है। एक बार फिर से मैं फिफ्टी फोर को चार से डिवाइड कर देता हूँ, चार बार में रिपीट हो रहा है, देखो एक दो तीन चार, तो मैं चार से इसको डिवाइड करता हूँ, चार एकम चार, एक चार, चार तीन बारह, तेरह चौदह, दो आया, तो दो में क्या आएगा वन टू, यानी नौ आएगा। अब इसको ऐड करो, नौ छः पंद्रह पाँच बीस, तो यूनिट डिजिट पे क्या आया जीरो।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, हमें इसको सॉल्व करना है, ठीक है ना, सिंप्लीफाई करना है। इसमें क्या मुझे दिख रहा है, zero point six zero six का whole cube minus zero point five, zero point zero five का होल क्यूब अपॉन नीचे क्या दिख रहा है मुझे, जीरो पॉइंट सिक्स का whole square plus zero point six into zero point five plus zero point five का होल स्क्वायर। अब ये जैसे मुझे दिखाना है A square plus A B plus B square, तो मैं समझ गया कि A cube minus B cube का फॉर्मूला क्या होता है, ए माइनस बी <coughs> और A square plus A B plus B square, यही फॉर्मूला लगेगा ऊपर में। तो देखो क्या हो जाएगा, ए प्लस बी और A square plus B square plus A into B, ठीक है। और नीचे भी देखो तो यही है ना, जीरो पॉइंट सिक्स का स्क्वायर प्लस जीरो पॉइंट फाइव का स्क्वायर, हम्म, जीरो पॉइंट जीरो सिक्स का होल स्क्वायर है, जीरो है ये, जीरो पॉइंट जीरो है यहाँ पे, ठीक है। और जीरो पॉइंट जीरो फाइव का whole square plus zero point zero six into zero point zero five, तो ये वाले और ये वाले तो कट जाएंगे, तो बचेगा क्या, छः पाँच ग्यारह जीरो पॉइंट जीरो, ठीक है, ऐसा बचेगा, है ना। जीरो पॉइंट जीरो सिक्स और जीरो पॉइंट जीरो फाइव, तो ग्यारह point zero, zero point one one, तो आंसर क्या आ जाएगा, हम्म, कुछ गलती तो नहीं कर दिया, zero point six, zero point zero six को हमें, अच्छा माइनस है ना, ये ए माइनस बी होता है, मैंने यहाँ प्लस डाल दिया था, minus zero point zero five, तो छः में से पाँच गया एक, ये जीरो पॉइंट जीरो, ठीक है। देखो मैंने कुछ नहीं किया, ये A cube minus B cube था, तो मैंने फॉर्मूला लगाया A minus B, A square plus B square plus two A B, और नीचे देखो same number A square plus B, A square plus two A B plus, uh, A into B plus B square है, ठीक ऊपर वाला, तो ये वाला और ऊपर वाला कट गया, बचा क्या ये, ठीक है, उसमें ये आंसर आ गया माइनस करने पे। एक बार इसको मैं ना और कर देता हूँ क्योंकि वो क्लियर मुझे लगता है हुआ नहीं आप लोगों को। देखो मैं इसको ना एक बार फिर से कर देता हूँ ताकि आपको थोड़ा सा और क्लियर हो जाए, कि मुझे लगा नहीं कि क्लियर हुआ। देखो, देखो सुनो, देखो ऊपर क्या लिखा है, zero point zero point zero six का whole cube minus zero point zero five का होल क्यूब, ठीक है, और अपॉन में क्या है, जीरो पॉइंट जीरो सिक्स का whole square plus zero point zero six into zero point zero five और प्लस में जीरो पॉइंट जीरो फाइव का होल स्क्वायर। तो a cube minus b cube क्या होगा, ए माइनस बी और a square plus b plus two A plus a into b plus b square upon नीचे में क्या है, जीरो पॉइंट जीरो सिक्स का whole square plus zero point zero six into zero point zero five plus zero point zero five का होल स्क्वायर। अब देखो जो यहाँ ब्रैकेट में है वही यहाँ है, तो ये कट गए सारे, तो बचा क्या ऊपर जीरो पॉइंट जीरो वन यानी सी बचा, ठीक है। आगे इस क्वेश्चन को देखो, तो पहले ऊपर वाला सॉल्व करो, 225 का क्या आएगा 15, 15 यहाँ ऐड करोगे तो 169, तो यहाँ 13 आएगा, तो 108 प्लस 13 121, यानी 11 बाहर आएगा, 36 का 6, 16 का 4 बाहर आ जाएगा, और 8 का थर्ड रूट मीन्स क्या होता है इसका मीनिंग, थ्री दो इंटू टू इंटू टू, तो 3 का पेयर बनेगा, एक बाहर आ जाएगा, 2 कटेगा, 2 आ गया। पैंतीसवें पे आ जाओ, देखो 3 की पावर x प्लस थ्री है प्लस मल्टीप्लाई है 9, तो मैं 9 को ऐसे लिख सकता हूँ 3 की पावर स्क्वायर और, अ, एक स्क्वायर और है, स्क्वायर का square two x minus five equal to three की power three x plus seven. जब बेस सेम होता है पावर ऐड होता है, तो x plus three plus two into two x, तो इसको ओपन करो तो four x minus ten equal to base, इधर भी ये, ये बेस सारे कट जाएंगे, तो थ्री एक्स प्लस सेवन, ठीक है, तो four x plus x five x, five x में से थ्री एक्स गया तो टू एक्स आएगा, और इधर 10 में से 3 गया तो माइनस सेवन, माइनस सेवन हो जाके प्लस सेवन चौदह, दो सत्ते चौदह, एक्स का वैल्यू सेवन आ गया। नेक्स्ट सिंप्लीफाई करना है इसे, तो देखो क्या है, ये कह रहा है 3034 माइनस 1002 डिवाइड करना है इसको 20.04 से, और हमें आंसर बताना है कितना होगा, ठीक है। तो भाई जब डिवाइड करोगे तो क्या करोगे, 1002 डिवाइड बाय 20.04, इसे हटाओ, ऊपर 100 लगाओ, ठीक है। अब देखो ये इसका डबल ही तो है, तो काट तो दो पंजे दस, तो 50 माइनस होगा इसमें से फाइनली, तो 4 13 में से 5 गया, 8 4 12, 9 5 14 होता है, 8 5 13 होता है, 8 और ये 9 और ये 2, 2984 ये रहा। इसमें आ जाओ, 4 कम 4 एक 5, तो कितना आएगा फाइव बाई फोर इंटू चौंसठ बाई एक सौ पच्चीस इंटू वन पॉइंट फोर फोर है ना, हटाओ पॉइंट को, डबल जीरो लगाओ, तो भाई 5 से ये कटेगा 25 आ जाएगा, ठीक है। ऊपर वाले 64 का 8 बाहर आ जाएगा, 144 का 12 होता है स्क्वायर रूट, 4 का 2 होता है और 5 का 25 का 5 होता है और 100 का 10 होता है, ठीक है, बाहर आ गया। दो छः बारह, ठीक है, दो चौके आठ, दो पंजे दस, कितना आ गया, छह चौके चौबीस अपॉन पच्चीस, ये लो। The average age of 8 person is increase by 2 year. देखो 8 लोगों का जो एवरेज एज है, सपोज करो ए है, कहता है ये 2 इयर्स ऐड हो जाता है जब उनमें से one of them whose age is 24, तो 7 बंदों को अलग कर लो और आठवां जो 24 का है इज रिप्लेस्ड बाय, इस 8 बंदों का एवरेज ए है, इसको रिप्लेस करके एक नया बंदा आता है, नया पर्सन आता है, सपोज कर लो वो एक्स एज का है, तो अब एवरेज क्या होता है, 2 ईयर इंक्रीज हो जाता है, यानी पहले से 2 ज्यादा, ठीक है। अब यहां से देखो एस सेवन यहां से निकालो, eight A minus twenty four, तो एस सेवन की जगह क्या आएगा, eight A minus twenty four plus X, cross multiply करो, एट ए प्लस सोलह, ये गया, 24 को उधर ले जाओ तो एक्स कितना आ जाएगा, 20 10 30 10 40। Next, the average marks of 100 student were found to be 40। देखो 40 जो था ना एवरेज था, लेकिन हुआ क्या, later on it was found that a score of 53 was misread, मतलब 53 था और पढ़ 83 लिया गया, तो कितना ज्यादा पढ़ लिया गया भाई, जीरो थ्री थर्टी। कितने बच्चों पे, 100 बच्चों पे, तो कितना ज्यादा हर बच्चों पे आया, 0.3, तो 0.3 कम कर दो एवरेज, 0.3 कम करोगे तो 39.7 आ जाएगा रियल में।
नेक्स्ट चालीस, the average age of husband a wife was, देखो हस्बैंड था और एक वाइफ इसकी, तो एवरेज एज इनका 27 है। कहता है when a child was born, husband wife और एक चाइल्ड भी आ गया, तो तीन लोग हो गए, अब एवरेज एज 21 हो गया। तो कहते हैं बताओ, uh, the present age of the child कितना होगा। तो भाई हस्बैंड प्लस वाइफ का यहाँ पे सम कितना होगा, चौवन, यहाँ पे कितना होगा थ्री और तीन दूनी छः, ठीक है। तो कितना इंक्रीज हुआ एज में देखना, चौवन प्लस छः साठ और तीन, चौवन छः प्लस तीन नौ इंक्रीज हुआ है ना। तो नौ कितने बंदों पे, तीन तीन बंदों पे, तीन बंदे हैं ना, एक दो तीन, तीन से डिवाइड कर दो, हर पे तीन तीन का, यानी कि तीन साल का है उसका वर्तमान आयु उस बच्चे का। The average monthly salary of the worker in a workshop is, देखो एक वर्कशॉप है उसमें सभी वर्करों का औसत आयु, औसत सैलरी ये है, ठीक है ना। If the average monthly, monthly salary of seven technician, जो टेक्नीशियन है सेवन, इनकी मंथली सैलरी है टेन थाउजेंड, और the average monthly salary of the rest, जो बचे हुए हैं एम्प्लॉय, उनकी एवरेज सैलरी है seven thousand eight hundred, seven thousand eight hundred, ठीक है। और दोनों मिला के टोटल जो है उनकी एवरेज कितनी है एटी फाइव हंड्रेड। तो दोनों का डिफरेंस यहां लिखोगे, ऐसे एलिगेशन लगाओगे, इसका डिफरेंस यहां लिखोगे, कितना आएगा, जीरो जीरो कटेगा, सेवेंटी एट है ना, सेवेंटी एट प्लस टू और ये सात, ठीक है, डबल जीरो से डबल जीरो गया, यानी सेवन टेक्नीशियन है तो दूसरे एम्प्लॉय कितने हैं पंद्रह, तो टोटल एम्प्लॉय कितने हैं ट्वेंटी टू, यही पूछ रहा था। A milkman has 75 liter of milk in one can, 45 liter in another. The maximum capacity of the container which can measure milk of either container exactly number. कह रहा है कि एक दूध वाले के पास दो केन है, एक पचहत्तर लीटर का है, पैंतालीस का, तो हमें एक ऐसा मैक्सिमम, एक ऐसा केन बताओ जिससे दोनों को नाप सके। तो हमें जब मैक्सिमम निकालना पड़ता है अधिकतम, तो इसका मीनिंग होता है एच सी एफ, लघुत्तम समापवर्तक, तो दोनों का एच सी एफ निकाल दो, पैंतालीस से कम पैंतालीस आ जाएगा, जीरो तीन ये पैंतालीस यहाँ आ जाएगा, एक बार में तीस तो पाँच और एक आ जाएगा, और ये तीस तो पंद्रह दूनी तीस, अब कट गया, इसका मतलब एच सी एफ पंद्रह, यानी पंद्रह लीटर का उसका केन होना चाहिए दोनों को मेजर करने के लिए इक्वली, मतलब खत्म हो जाएगा दोनों यदि पंद्रह पंद्रह से करेंगे तो।
The least number which when divided by four six eight nine, कहता है वो छोटी संख्या ज्ञात करो जिसे चार छह आठ नौ से डिवाइड करने पे leave zero remainder in each case and when divided by thirteen leave remainder seven. ठीक है ना, कह रहा है कि जब फोर सिक्स एट नाइन से करते हैं तो कोई रिमाइंडर नहीं बचता है, और तेरह से करते हैं तो सेवन रिमाइंडर बचे, तो ऐसा कौन सा नंबर होगा। ठीक है, देखो इसको कैसे करते हैं। तो पहले तुम्हें क्या करना होगा, इसके लिए फोर सिक्स एट नाइन का तुम्हें एलसीएम निकालना होगा। निकाल लो, तो चार आता है ना आठ के टेबल में, हटाओ इसे, छः आठ नौ का निकालो, दो तीन छः, दो चौके आठ और नौ तो नौ ही रहेगा। फिर तीन के टेबल में आता है, इसके, इसको भी हटाओ। अब ये चार नौ चौके छत्तीस, छत्तीस दूनी बहत्तर, बहत्तर, ठीक है, बहत्तर आ गया। अब इस बहत्तर को ना तेरह से डिवाइड करके तुम देख लो, तेरह पंचे पैंसठ कितना आ रहा है, बारह में से पांच गया सात, सात आ रहा है ना रिमाइंडर, इसका मतलब वो नंबर क्या है, seventy two. Next, a farmer has that much cow that much sheep. एक फार्मर है जिसके पास नौ सौ पचानवे गाय और चौबीस सौ पिछहत्तर भेड़ हैं, ठीक है ना। He farms them into flock, वो उनको झुंड में ले जाते हैं चराने के लिए। कॉ एंड शीप सेपरेट, उनको सेपरेट अलग अलग रखता है, और सभी झुंडों में समान संख्या रखता है एनिमल का। In each flock there are the same number of animal. If these flocks are large as possible, और सभी जो दोनों फ्लॉक हैं, वो जो झुंड है उसमें मैक्सिमम नंबर एनिमल रखना चाहता है, वो बड़े झुंड बनाना चाहता है, है ना। तो मैक्सिमम कितने एनिमल रखेगा एक झुंड में और ऐसे कितने झुंड बनेंगे, ठीक है ना। तो देखो यदि नौ सौ पैंतालीस कौ है और इतने हमारे पास भेड़ हैं और इनको हमें ग्रुप बनाना है, तो हमें क्या चाहिए, एक बड़ा से बड़ा नंबर। तो उसके लिए हमें क्या चाहिए, एचसीएफ। जब भी बड़ा नंबर चाहिए होता है तो एचसीएफ चाहिए होता है। टू फोर सेवन फाइव कर दो डिवाइड, नौ तीन सत्ताईस, नौ दूनी अठारह, दो बार में करो, पाँच दूनी दस, एक, चार दूनी आठ, एक, नौ, नौ दूनी अठारह, तो पाँच आ जाएगा, सत्रह में से नौ गया आठ आ जाएगा, तेरह में से आठ गया पाँच आ जाएगा, नाइन फोर फाइव यहाँ आ जाएगा एक बार में, फाइव एट फाइव जीरो, चौदह में से आठ गया छः, आठ पाँच आठ छः चौदह, और ये बचेगा आठ में से पाँच गया तीन, फाइव एट फाइव, तो एक बार में कर दो थ्री सिक्सटी, पाँच छः दो आठ तीन दो पाँच, फिर थ्री सिक्सटी यहाँ आ जाएगा एक बार में टू टू फाइव, तो दस में से पाँच गया पाँच, पाँच में से दो गया तीन और एक, एक दो दो पाँच से कर दो अब एक बार में, वन थ्री फाइव जीरो, बारह में से तीन गया नौ, फिर नब्बे, नब्बे यहाँ हो जाएगा और एक सौ पैंतीस यहाँ हो जाएगा। नब्बे कम नब्बे, पाँच नौ चार तेरह, नब्बे यहाँ जाएगा, पैंतालीस दूनी नब्बे, यानी प्रत्येक झुंड में पैंतालीस जानवर होंगे। ठीक है, सभी झुंड में ज-, जानवर कितने होंगे? पैंतालीस। तो ऑप्शन देखो कौन सा है, यही ऑप्शन है पैंतालीस वाला, तो यही होगा। लेकिन हम एनिमल भी निकाल लेते हैं। देखो गाय कितना होगा, पैंतालीस से डिवाइड कर दो, पैंतालीस दूनी नब्बे, पैंतालीस कम पैंतालीस, इतनी तो गाय के झुंड बन जाएंगी। टू फोर सेवन फाइव को भी ना पैंतालीस से डिवाइड करो तो पैंतालीस दूनी नब्बे, पैंतालीस, अ, चौके एक सौ अस्सी, चार, एक सौ अस्सी से काट दो इसको, तो एक सौ अस्सी तो बचेगा कितना, बीस, तो सिक्सटी सेवन और ये फाइव, तो पैंतालीस बचे कितना होता है, पैंतालीस बचे पच्चीस, दो पाँच दूनी दस, दो बारह, नहीं ज़्यादा बार में जाएगा, sixty seven, two four seven five को हमें पैंतालीस से डिवाइड करना है। ठीक है, तो पैंतालीस को यदि डिवाइड करते हो तुम, आ, पहली बार चार चौके सो, पाँच तीन से कर, कर दो, पाँच ते पंद्रह एक, चार ते बारह एक, तेरह, एक सौ पैंतीस, और ये पैंतालीस को यदि मैं चार से करूँ, पाँच चौके बीस दो, चार चौके सोलह, सत्रह अठारह, और पैंतालीस को यदि मैं पाँच से करूँ तो पच्चीस पच्चीस दो, पाँच चौके बीस दो, बाईस, पाँच से करो तो टू टू फाइव आएगा, तो यहाँ दो और यहाँ दो और ये फिर पाँच से पचपन, पचपन झुंड इन, इनकी बनेंगी। तो पचपन ये झुंड और इक्कीस इनके झुंड, तो कितने झुंड हो जाएंगे, पाँच एक छः, पाँच दो सात, छिहत्तर। ठीक है, तो प्रत्येक झुंड में फोर-, प्रत्येक झुंड कितने का होगा, प्रत्येक फ्लॉक में कितने एनिमल रहेंगे, फोर्टी फाइव, और टोटल नंबर ऑफ झुंड कितने बन जाएंगे, इक्कीस कौ के और फिफ्टी फाइव भेड़ के, यानी seventy six. A B and C enter into partnership, ठीक है भाई, ए बी और C enter into partnership. A put twelve hundred for six month, B put eight hundred for seven month, और C put for seven month and C put six hundred for eight month, six hundred for eight month. तो share of A out of a forty fifth question से, आ, हमें करना है, दो मिनट को। तो, आ, the share of A out of three nine six, ठीक है ना। तो पहले हमें क्या करना होगा, रेशियो निकालना होगा। जिस रेशियो में पैसा लगाते हैं उसी रेशियो में हमें पैसे मिलते हैं। तो काट दो, फोर टू जा एट, फोर टू जा एट, फोर थ्री जा ट्वेल्व, ठीक है, टू वन जा टू, टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स, तो थ्री थ्री जा नाइन, और ये बचा सात दूनी, अ, ये, ये कितना बचा था, अ, काटने में उल्टा पुल्टा कर दिया, रुको। A ratio B ratio C, तो ए का कितना था ट्वेल्व हंड्रेड इंटू सिक्स, इसका था एट हंड्रेड इंटू सेवन और इसका था सिक्स हंड्रेड इंटू एट, ठीक है ना। अब थोड़ा ध्यान से आराम से काटते हैं, ये कट गया, ठीक है। तो फोर थ्री जा ट्वेल्व, फोर टू जा एट, फोर टू जा एट, ठीक है। अब टू से काट देते हैं, टू थ्री जा सिक्स, टू वन जा टू, टू वन जा टू, तो ये नाइन, ये सेवन और ये सिक्स, मतलब ए को नौ रुपए, बी को सात रुपए, सी को छह रुपए, तो टोटल रुपए कितने हो जाएंगे, नौ सात सोलह, सोलह चार बीस, दो बाईस रुपए हो जाएंगे, है ना। नौ सात सोलह, सोलह और छः, छः छः बारह, बाईस रुपए। लेकिन टोटल रुपए हैं कितने, three ninety six, three ninety six. तो कितने से डिवाइड मल्टीप्लाई करें ट्वेंटी टू को कि थ्री नाइन्टी सिक्स बन जाए, नहीं पता, तो थ्री नाइन सिक्स में आप ट्वेंटी टू से ऐसे कर लो, तो टू वन जा टू, टू वन जा टू, टू वन जा टू, टू नाइन जा एटीन, टू एट जा सिक्सटीन, ग्यारह से करो, ग्यारह एकम ग्यारह, आठ ग्यारह अठारह अठासी, एटीन, यानी मुझे यहाँ एटीन से मल्टीप्लाई करना होगा। तो सी का पूछा है ना, ए का पूछा है, ए में भी एटीन से मल्टीप्लाई कर दो, तो कितना आ जाएगा, अठारह निम वन सिक्सटी टू ना, वन सिक्सटी टू हो जाएगा, ठीक है। नौ अठे बहत्तर, सात, नौ एकम नौ, सात, सोलह, एक सौ बासठ, ठीक है। जिस रेशियो में पैसा लगाते हैं उसी रेशियो में हमें लाभ प्राप्त होता है। फोर्टी सिक्स ग्राफ की क्वेश्चन, देखो ये ग्राफ गिवन है, इसे हम पाई चार्ट कहते हैं, ठीक है। जो गोले में होता है पाई चार्ट, और जो ऐसे इस तरह गिवन होता है ऐसे, उसे हम बार चार्ट कहते हैं। पहला क्वेश्चन क्या देखो, angle of pie chart representing expenditure incurred on paying royalty. ये जो रॉयल्टी है ना, इसका कह रहा है हमें एंगल निकालो कि कितना परसेंट होगा। तो भाई पूरा गोला कितना होता है, थ्री सिक्सटी, थ्री सिक्सटी का ये पंद्रह परसेंट है ना, तो फिफ्टीन परसेंट निकाल दो। तो जीरो से जीरो गया, पांच ते पंद्रह, पांच दूनी दस, दो एकम दो, दो अट्ठे सोलह, अठारह ते चौवन, फिफ्टी फोर डिग्री। फिर क्या कह रहा है, if the expenditure on the printing and binding of one book is one hundred ten, तो प्रिंटिंग एंड बाइंडिंग में देखना कितना खर्च हो रहा है, प्रिंटिंग और बाइंडिंग कितना है, तीस और पच्चीस, पचपन परसेंट। तो पचपन परसेंट का वैल्यू जो है वह है एक सौ दस, है ना।
Then the cost of production, तो टोटल परसेंट, टोटल कितना होगा? तो भाई पचपन परसेंट एक सौ दस, तो एक परसेंट इतना हो गया, टोटल वैल्यू हंड्रेड परसेंट होगा ना, तो पाँच ग्यारह कम ग्यारह जीरो, ग्यारह पचे पचपन, पाँच दूनी दस, दो सौ रुपये टोटल। ठीक है, चलो अगले क्वेश्चन पे आओ। क्या कहता है, if the cost of publishing a book is 200, 200 जो है कॉस्ट ऑफ पब्लिशिंग है, then the printing cost is, printing देखो कितना है, प्रिंटिंग है भाई ट्वेंटी फाइव परसेंट, तो 200 का 25% कितना हो जाएगा, 200 का 25% यानी वन बाई फोर, यानी चार पंजे बीस जीरो, पचास रुपए। When two expenditure together will form an angle of one eight degree, कह रहा है जो खर्चे हैं उनमें से कौन से दो मिलके 108 डिग्री होंगे, तो 108 डिग्री देखो तीन सौ, तीन सौ साठ का यदि हम ये निकाल लें कि।